नमस्कार दोस्तों जोतिश हस्त रेखा एवं वास्त विश्यशक आचारी पंडित गिरीश बारोलिया के चैनल में आपका स्वागत है कृप्या हमें अपना इसने वस्सहयोग प्रदान करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें साथ ही अपने आत्मी जनों के साथ इसे अधिक से अधिक शेयर करें आपका जीवन मंगल मैं हो लाइक करें शेयर करें आचारी पंडित गिरीश बारोलिया जोतिश हस्त रेखा एवं वस्त चैनल रादे रादे जय श्रीकिष्णा नमस्कार मैं चार पंडित गिरीश महारोलिया गायत्री महामेद ओम्भूर्भूवाहस्वाहतत्सवितुर्वरेन्यं भर्गोदेवस्यधीमाहि धीयोयोनाह प्रेचोदयात् अखंड मंडलाकारम व्याप्तम्मेन चराचरम तद पदंदर्सितम्मेनात् तस्मई सिर्गुर्वे नमहाम तस्मई सिर्गुर्वे नमहाम हम कई लोगों को देखते हैं हमारे आसपास जिनके अंदर इतना ज्यादा प्रभवा होता है कि वो जब किसी व्यक्ति से मिलते हैं या किसी व्यक्ति से बात करते हैं तो उनकी बात का भजन परता है तो यह इनमें एक व्यक्तित तो किसी किसी में प्रारब्द से ही आता है अब आपके अंदर यदि नहीं है तो कुछ मंत्र हमारे सास्तुरों में इस प्रकार से बताए प्रहते हैं कि यदि एक निमित रूप से उन मंत्रों का जाब करते हैं तो आपके अंदर जो है प्रियोग किस प्रकार से कर सकते हैं सबसे पहले तो हम आपको कुछ बता है कि इन मंत्रों का आपको गलत इस्तिमाल नहीं करना चाहिए एक बेहन का कली फोन आए था उन्हों ना बताए कि हमने इसका एक बार उप्यो किया तो हमें फलत हुआ लेकिन जब दूसरी बार हमने दूसरे को आकरस्थ करने के लिए किया तो फिर उनके घर में कई प्रकार की परिसानिया प्यादा होगे तो मित्र जब हम बताते हैं तभी आपको और जिन कामों के लिए बताते हैं उन्ही कामों के लिए एदियाप करेंगे तो फर यह मंतर आपको फलत होगा ऐसी एदियाप करेंगे तो फर आपको बिल्कुल भी फलत नहीं होगा किन-किन चीजों में आपको उप्योग करना है यदि आप फिल्म भी नेता है और आप चाहते हैं कि आपकी फिल्में अच्छी चले हैं लोग आपके प्रती आकरसित हो आप माडलिंग करते हैं आप अभिनेत्री हैं या आप नित्य करते हैं या फिर आप जो है गायक हैं तो ऐ कैसे व्यक्तियों को इस मंतर का जाब करना चाहिए आप किसी प्रतिस्ठान में काम करते हैं आप बास हैं या आप किसी के नीचे अंडर में काम करते हैं तो आपकी बातों को लोग कैसे मानें आपका आकरशन लोगों के प्रति कैसे बढ़े तो इस मंतर का आपको जाब करना च जाता है पतनी की बाद पती नहीं मांगता या पती की बाद पतनी नहीं मानती तो ऐसे इस्तिति में दोनों इस मंत्र का जाब कर सकते हैं विद्ध्यारती भी इस मंत्र का जाब कर सकते ताकि उनकी पृतिवा बढ़े उनके अंदर एक पृतिवा उभरे प्रेमी प्रेमी का जो यदि किसी कारण से एक दूसरे से रूट गए है तो वो उनको यह जाब करना चाहिए लेकिन जैसे हमारे कि हमारा जो मन है हमारा जो दिल है एक साधी सुदा महला कूपर आ गया तो हम यह काम देव मंतर का जाब कैसे करें इस प्रकार किये दिया, आप कामना करके करेंगे तो निश्चित रूप से आप बहुत जादा परे साइने में पढ़ेंगे हम जो चीज़ें बता रहे हैं, उन चीज़ों के लिए आप करेंगे तो आपको बेपना इसमें लाव अब होगा आपके नाते रिष्टेदार आपका संभान करेंगे, आपके व्यक्तित्व में एक आक्रशन पैदा होगा, आपको किसी को आक्रशित करने के आवज सकता नहीं होगी, स्वेम लोग आपसे आक्रशित होगी, यदि आपके घर में पती पतनी में आपसी कलह चल रहा है, तलाक की स्थिति आगे और आप नहीं चाहते, तो फिर आपको इस मंतर का जाप करने चाहिए, आप नेता हैं, और आप चाहते कि पबलिक के उपर आपका आट्रेक्शन हो, पबलिक के उपर आपकी बातों का असर पड़े, तो आपको इस मंतर का जाप करने चाहिए, आप अभिने छ तो निष्चित रूप से आपको इन सब चीजों में सफलता प्राव्ट हो लेकिन अन्यत्र आपकिसी महला को आकरस्थ करने के लिए पुरुष को आकरस्थ करने के लिए एक तरफा पहिम है यदि आप करते हैं तो उसके लिए हम आपको मना करेंगे कि इस चीज के लिए बहुत सारी चीजे बता रहे हैं जिनके लिए आप कर सकते हैं आपका लड़का आपकी बात नहीं मानता आपकी पत्नी आपकी बात नहीं मानती आप इस मंतर के जाब करके देखें या आपके अधिनिस्त कर्मचारी आपकी बात नही तो नित्त आपको एक माला सुबह और एक माला आपको साम के इस मंतर का जाब करने चाहिए ओम क्लींग काम देवाई नमा ओम क्लींग काम देवाई नमा इस मंतर का आप यदि सुबह और साम यदि आप इसका जाब करते हैं तो आपके विक्तित्त में बहतरीन तरीके से निखा अब यदि आप चाहते हैं कि यह मंत्र हमें सिद्ध हो और आपके व्यक्तित में इतना ज्यादा निखार आजाए आपके जीवन में किसी प्रकार की कोई भी परहसानी ना रहे लोग आपसे आक्रसित हो चाहिए आप राजनितिक छेत्र में हूँ आप फिल्म जगत में हूँ या आप किसी भी ऐसे फील में हूँ आप नौकरी में हूँ तो फिर आप इस मंत्र का जाब करें तो निश्चित रूप से आपके अधिनस्त कर्मचारी आपके प्रती आक्रसित होगे पति-पतनी हो प्रेमी प्रेमी का हो उन्हें इन मंत्र का जाब करने चाहिए आपको करना क्या है किसी भी माहे की पूर्णिमा पंचिमी या एक अधसी से आप संकल्प ले करके एक 24,000 का गायतिर मंत्र का आप अनुस्ठान करें यदि आपके मंत्र सिद्ध करना तब की बात बता रहें अन्य था आप सिर्फ केवल एक माला सुबह और एक माला साम को जो है ओम क्लींग काम देवा है नमा मंत्र का जाब करें अब इसे आपको जिद्ध करना है तो फिर आप 24,000 का ये लगव अनुस्ठान गायतिरी का करें गायतिरी मंत्र के साथ में आप यदि किसी भी मंत्र का जाब करते हैं तो वो मंत्र बहुत ज़्यादा और बहुत जल्दी आपको फालित होता है तो आपको करना क्या है प्रतिदेन आपको 27 माला गायतिरी मंत्र की जाब करना और तीन माला आपको ओम, क्लींग, कामदेवाय नमा या फिर कामदेव गायतिरी बंतर का आप जाब करें कामदेव गायतिरी बंतर जो है वो है ओम कामदेवाय बिद्मय रति प्रयाय धीमही तन्नो अनंग प्रचोदे आते इसको description box में हम देने की कोशुश करेंगे इस दो मंतरों में आप किसी मंतर का जाब कर सकते हैं गायतिरी कामदेव मंतर का यदि आप जाब करेंगे तीन माला का तो वो ज्यादा आपको फलित होगा और आप ओम क्लींग कामदेवाय बंतर का भी आप तीन माला का जाब आप कर सकते हैं तो 9 दन का आप अनिष्ठान करें नौ में दने आप 108 आहुतियं आप गायतिरी मंतर की दे दे और 108 आहुतियं ओम क्लींग कामदेवाय नमा या आप गायतिरी कामदेव मंतर है उसकी आप 108 मंतर की आहुतियं दे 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 अब लागडाउन का समय चल रहा है एंसी स्थिति में यदि आपके पास में हवन करने की सौमगरिया या कोई एंसी चीज़े उपलब्द नहीं है तो आप पांस साथ या ग्यारहत दीपक जला दें घी के और एक प्लेट में थाली में उनको रख लें उसमें थोड़ी सी एंसी प्रकार से आप एक स्वाठ बार जल छोड़ते जाएं तो फर यह आपका हवन का कारकम हो जाता है इसी प्रकार से वह स्वाठ के मौन Chopra के माध्यम से ओम क्लीं का मदेवाय नमश्वाह। एदम प्रसिदिन जो आप पूजन करते हैं उसमें आजबन कर लें भावना करें यदि आपको मंतर नहीं आते हैं तो बाएं हाथ में जल्ले लें दाएं हाथ से उसको ढख लें और उसके पस्चात अपनी उपर अविसिंचित कर लें और भावना करें कि इन मंतरों इस जल्ल के द्वारा हमारा जो सरीर है वो पवित्र हो रहा है तीन वार आप गायतिरी मंतर बोलते हुए थे आपको मंतर नहीं आता तो गायतिरी मंतर बोल लिया करें को पस्चात अएं के पस्चात आप एक चम्मिल जल पी करके और सिखा के स्थान पर आप इस पर्स करके मां की जल को फिर अपने उपर अविसिंचित कर लें और भाव ना करें कि देव सक्तियों की जो प्राण उड़ जा है वो हमारे सेरीर के अंदर प्रविष्ट करती हुई चली जा रही है इसके पस्चात में आप प्रत्री माता की पूजन कर लें दाय हाथ से प्रत्री माता की इस पर्स कर लें यदि आपको मंतर नहीं आता है तो गायतरी मंतर बोलते हुए अच्छत पुस्प और जो है वहाँ पर चंदन आधी आप लगा दें इसके पस्चात में कलस का पूजन कर इसी प्रकार से गायत्री मेंतर बोलते जाएं और अक्षत पुस्वादी छोड़ करके वो कर लें संकल्प आप एक दिन पहले ले लें कि हमें हम वो काम के लिए यह कारी करना है पांग सुपाड़ी ले करके आप उसका एक संकल्प ले सकते हैं इसके पश्चात जो आपकी पृतिमा है मा गायत्री की पूज गुरद्यों की उसको साप कर लें थोड़े से पानी छलगके उसमें चंदा नित्यादी लगा दें अक्षत पुस्व छोड़ दें थोड़ा सा प्रसाज छोड़ दें और उसके पश्चात में दोनों हाँ करके चंदन यत्यादी छोड़ करके उनका पूजन कर दें सिर्फ भाव ना करें कि सारी समस्त देव सकते हैं यहां पर आकर के ब्राजबान हो गई हैं यह भावनात्मक हम बता रहें आपको मंतर किसी प्रकार के नहीं आते हैं तब की बात है तो फिर आपको इस प्रकार से पर नाशका के चित्रों को फिर आँखों को कानों को दोनों भजाओं को और फिर इसके बाद दोनों जंगहों में इस पर्स करके और समस्त जल्ग को अपने उपर अभसिंचित कर लेना चाहिए इसके पश्चाज जो है आप पूर मुख को करके फिर आप गैतिनी मंतर का जा आएगा जिसकी आप कभी कलपने नहीं कर सकते हैं तो इस मंतर का आप इस चीज के लिए आप उपयोग करते हैं तो फिर आपके लिए निश्चित रूप से इनमें धेर सारी सफलता है प्राप्त होगी बहुत सारे लोगों का आगरह था कि आचार जी यह मंतर हम कैसे सुद् तो आज हमने फिर आपके लिए यह मंतर बताने की कोशिश की है कि इस मंतर का जी आप इस तरीके से करते हैं तो फिर आपके निश्चित रूप से आसातीत इसमें सफलता प्राप्त होगी इनी कामनाओं के साथ में कि आपका दिन मंगल में हूँ आप लोग खोस रहें मस्त हैं मां गायतिरी का सीम करपाइसी प्रकारा आप लोग पर बनी रहे हमें आगे में मुश्कार